हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel Perfect Mobile Solution पर। दोस्तों ये जो हैंडसेट आप हमारे हाथ में देख रहे हैं Nokia ब्रांड का है और दोस्तों मॉडल नंबर है TA1053, यानी कि Nokia 5। ध्यान से सुनिए, यहाँ लिखा हुआ है ta1053 और मॉडल नंबर है Nokia 5। ओके, और दोस्तों डिवाइस में जो प्रॉब्लम है मैं आपको कंफर्म कर देता हूँ। एक्चुअली दोस्तों डिवाइस को हार्ड रीसेट किया गया था, ठीक है, और हार्ड रीसेट करने के बाद ये जो डिवाइस है गूगल अकाउंट लॉक हो गई, यानी कि frp lock हो गई, ठीक है। तो यहाँ मैं सबसे पहले आपको कंफर्म कर देने वाला हूँ कि ये जो डिवाइस है गूगल अकाउंट लॉक है, यानी कि frp lock है, ठीक है। इसके लिए मैं यहाँ सिंपल लेट्स गो पे क्लिक करूंगा और यहाँ इसकी ओके, और यहाँ देख सकते हैं कहीं भी नेक्स्ट का ऑप्शन हाईलाइट नहीं हो रहा है, ठीक है, यानी कि डिवाइस को हमें किसी वाईफाई के थ्रू कनेक्ट करना होगा, ठीक है। तो डिवाइस को सिंपल हम यहाँ सबसे पहले आ, किसी वाईफाई के थ्रू कनेक्ट कर लेते हैं। ओके, डिवाइस हमारी कनेक्ट हो गई। यहाँ देख सकते हैं वाईफाई का सिंबल शो कर रहा है और ये देखिए आगे प्रोसेस होना स्टार्ट हो गया। यहाँ से करेंगे डोंट कॉपी और कुछ सेकंड वेट करिए, आपको पूरी तरह से कंफर्म हो जाएगा। और ये देखिए दोस्तों, ये बोला है वेरीफाई पिन, यानी कि डिवाइस हमारी पैटर्न लॉक थी और पैटर्न लॉक तो हमें पता नहीं है, लेकिन यहाँ सेकंड ऑप्शन नीचे दिया हुआ है। अगर ये पैटर्न लॉक पता होता तो डिवाइस बहुत सिंपल अनलॉक हो जाती, क्योंकि आपको वेरीफाई पैटर्न करना है, तो पैटर्न तो पता नहीं है। लेकिन यहाँ सेकंड ऑप्शन आप देख सकते हैं लिखा है use my Google account instead, ठीक है, हम इस पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों अगर आपको पैटर्न पिन या पासवर्ड नहीं पता है तो आपको गूगल अकाउंट पता होना चाहिए। ये देखिए वेरीफाई योर अकाउंट, तो आपको ये गूगल अकाउंट पता होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर आपको गूगल अकाउंट भी नहीं पता है तो आपकी ये जो डिवाइस है Nokia 5, ये पूरी तरह से frp lock है, यानी कि गूगल अकाउंट लॉक है। कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा बहुत ही बेहतर, बहुत ही आसान ट्रिक और बहुत आसानी से आप अपने इस Nokia 5 का गूगल अकाउंट लॉक यानी कि frp lock remove कर पाएंगे, ठीक है। आपको करना क्या है दोस्तों, आपको करना यह है सिंपल, पहले तो आपको यहाँ से बिल्कुल बैक चले जाना है, बिल्कुल बैक, बिल्कुल होम स्क्रीन पे, ठीक है। आपको आ जाना है ये वाले पेज पे, ठीक है, वेलकम पेज पे, ओके। और यहाँ से वीडियो आप बहुत ध्यान से देखिएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको करना ये है, ये जो लैंग्वेज आपको इंग्लिश दिख रहा है आपको इसे चेंज कर देना है, ठीक है। तो सिंपल आप इस पर क्लिक करिए और उसके बाद यहाँ आपको दिख रहा है हिंदी भारत, आप इसे सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। आपकी लैंग्वेज यहाँ पे हिंदी हो जाएगी, ठीक है। और उसके बाद आपको सिंपल चले जाना है वो गूगल अकाउंट वाले पेज पे, वेरीफाई योर अकाउंट वाले पेज पे चले जाना है। आपको सबसे पहले लैंग्वेज चेंज करना है, उसके बाद आपको वेरीफाई योर अकाउंट वाले पेज पे चले जाना है। तो हमने लैंग्वेज चेंज की और हम आ गए ये वेरीफाई योर अकाउंट वाले पेज पे, ठीक है। ये देखिए वेरीफाई योर अकाउंट, अपना खाता सत्यापित करें, ठीक है। आपको इस वाले पेज पे आ जाना है, ओके। और उसके बाद आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ लिखा है ना ईमेल या फोन, ठीक है, आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है। आपका कीबोर्ड ओपन हो जाएगा, ओके। और अब आपको करना क्या है, ये जो आप एट द रेट के बगल में लोगो देख रहे हैं, इस लोगो पे आपको अपनी फिंगर ले जाके टैप करके रखना है, ठीक है। ये देखिए कुछ इस तरह यहाँ पे आप फिंगर टैप करके रखेंगे, ठीक है। तो जैसे ही टैप करेंगे ये कीबोर्ड की सेटिंग ओपन हो जाएगी, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हैं लिखा है भाषा सेटिंग, ये देखिए, ठीक है। आपको भाषा सेटिंग पे क्लिक करना है ओके, उसके बाद यहाँ देखिए लिखा है ब्लू कलर का कीबोर्ड जोड़ें, आपको इस पर क्लिक करना है। ठीक है, और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ बहुत सारी लैंग्वेज आपके सामने आ जाएगी। ठीक है, तो आपको सबसे ऊपर की तरफ जो हिंदी लिखा है इसके सामने ये देखिए एक एरो है। ठीक है, तो आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। ओके, उसके बाद ऊपर की तरफ ये देखेंगे आपको थ्री डॉट दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिए। ओके, और उसके बाद आपको क्लिक करना है सहायता और फीडबैक, ये सेकंड वाले ऑप्शन पे। ठीक है, आप इस पर क्लिक कर दें। ठीक है, इस पर क्लिक करने के बाद यहां आपको दिख रहा है एंड्रॉयड डिवाइस, ये जो दिख रहा है एंड्रॉयड डिवाइस, आपको इस पर क्लिक करना है। ठीक है, उसके बाद यहां देखिए लिखा है इंस्टॉल किए हुए एप्लीकेशन मिटाना, ये वाला जो लिखा हुआ है, इसके नीचे ये जो ब्लू कलर का लिंक आपको दिख रहा है ये वाला, ठीक है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। ठीक है, तो यहां देखेंगे दोस्तों आपके सारे ऐप्स जो हैं ये ओपन हो जाएंगे, ये देखिए। ठीक है, तो आपको करना क्या है, बिल्कुल नीचे चले आना है। नीचे आएंगे तो आपको दिखेगा यूट्यूब, ये देखिए यूट्यूब, तो आपको यूट्यूब पे क्लिक करना है। ओके, उसके बाद ये यूट्यूब ओपन हो गया। उसके बाद ये देखिए लिखा है सूचनाएं, ये वाला, आपको सूचनाएं पे क्लिक करना है। ठीक है, उसके बाद बिल्कुल नीचे आएंगे, अब यहां देखिए नीचे की तरफ ये लिखा है बेहतर विकल्प, आपको इस पे क्लिक करना है। ठीक है, उसके बाद आप और नीचे आएंगे और यहां देखिए लिखा है एप्लीकेशन में मौजूद दूसरी सेटिंग, ये वाला, ठीक है, आपको इस पे क्लिक करना है। ओके, उसके बाद ये देखिए ये जो ऑप्शन आपको दिख रहा है इतिहास और निजता, ये वाले ऑप्शन पे आपको इस पे क्लिक करना है। ठीक है, उसके बाद ये देखिए ये लिखा है यूट्यूब की सेवा शर्तें, ठीक है, ये आपको इस पे क्लिक करना है। ओके, और फाइनली दोस्तों आपके डिवाइस का जो डिफॉल्ट ब्राउजर है क्रोम ब्राउजर, ये ओपन हो जाएगा, आप देख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद इसे सेटअप कर लेना है। ओके, ये सेटअप हो गया। ठीक है, उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे जो ये एड्रेस बॉक्स दिख रहा है आपको इस पे क्लिक करना है और टाइप करना है गूगल डॉट कॉम। ठीक है, गूगल डॉट कॉम, और इसे ओपन कर लेना है। ठीक है, आपका गूगल का पेज ओपन हो गया। गूगल का पेज ओपन होने के बाद आपको ये सर्च बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है V N R O M, V N ROM, ध्यान से देख लीजिए वी एन रोम। ठीक है, इसे सर्च कर लेना है। ठीक है, जो पहली वेबसाइट खुलेगी ये पहला वाला, आपको पहले वाले पे क्लिक करना है। ठीक है, अब ये वेबसाइट ओपन हो चुकी है, थोड़ा सा नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन डाउनलोड करने हैं। ठीक है, तो वो कौन सा एप्लीकेशन है मैं आपको बता देता हूँ। पहला एप्लीकेशन है दोस्तों ये जो लिखा है एंड्रॉयड एट नाइन टेन, ठीक है, आपको ये वाला एप्लीकेशन डाउनलोड करना है सबसे पहले, तो आप इस पर क्लिक करें। ठीक है, ये एडवर्टाइज आ जाएगा, उससे कोई मतलब नहीं, यहां से जारी रखें पे क्लिक कर दें और यहां से अनुमति दें। ठीक है, ये एप्लीकेशन आपका डाउनलोड होने लगा। उसके बाद ये जो एडवर्टाइज है इसे कट कर दें, कट करें, डाउनलोड करें। ठीक है, उसके बाद यहां से आप बैक चले जाएं।
बैक आने के बाद दोस्तों जो सेकेंड एप्लीकेशन डाउनलोड करना है वो है frpbypass। ये रहा frpbypass APK, ठीक है। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है तो उसके लिए सिंपल आप इस पर क्लिक कर दें, ठीक है, और ये एप्लीकेशन आपका डाउनलोड हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ दोस्तों सिंपल ये जो ऊपर की तरफ आप थ्री डॉट देख रहे हैं इस पर क्लिक करके और उसके बाद आप डाउनलोड पे आएंगे तो यहाँ देखेंगे कि आपका जो एप्लीकेशन है सक्सेसफुली डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। और अब आपको करना क्या है, ये जो एंड्रॉयड 8 9 10 दिख रहा है आपको इसे इंस्टॉल करना है। सबसे पहले आपको एंड्रॉयड 8 9 10 को इंस्टॉल करना है। तो सिंपल इसके लिए आप इस पर क्लिक करें, यहाँ से सेटिंग और ये जो परमिशन है इसे यहाँ से ऑन कर दें, बैक जाएं और यहाँ से इंस्टॉल करें। यानी कि सबसे पहले आपको गूगल अकाउंट मैनेजर को इंस्टॉल कर देना है, ठीक है। हमारा ये गूगल अकाउंट मैनेजर जो है कि इंस्टॉल हो गया, यहाँ से हम डन कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद जो सेकंड एप्लीकेशन आपको दिख रहा है frpbypass, आपको इसको इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो आप सिंपल इस पर क्लिक करें और यहाँ से इंस्टॉल करें, ठीक है। ये एप्लीकेशन आपका इंस्टॉल हो गया। अब उसके बाद यहाँ से ओपन कर लें इस एप्लीकेशन को, ठीक है। ओपन करेंगे तो इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ थ्री डॉट है, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद ब्राउज साइन इन पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ से ठीक है पे क्लिक कर देना है। कुछ सेकेंड वेट करिए यहाँ पे, तो आप देखेंगे यहाँ बोलेगा साइन इन करें, तो आपके पास होनी चाहिए कोई वर्किंग जीमेल आईडी। तो मैं अपनी जीमेल आईडी यहाँ पे ऐड करूंगा। अब यहाँ दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने अपनी जीमेल आईडी ऐड कर दी। उसके बाद मैं यहाँ से नेक्स्ट करूंगा और अब ये पासवर्ड मांगेगा, ये देखिए पासवर्ड, तो हमें यहाँ पे अपना पासवर्ड ऐड करना होगा, ठीक है। हमने अपना पासवर्ड यहाँ पे ऐड कर दिया। उसके बाद हम करेंगे यहाँ से नेक्स्ट और अब क्या होगा दोस्तों, ये जीमेल आईडी इस डिवाइस में सक्सेसफुली साइन इन हो जाएगी। और साइन इन होने के बाद जैसे ही साइन इन कंप्लीट होगा ये ऑटोमेटिकली बैक पोजीशन पे आ जाएगी, यानी कि अपने बैक ऑप्शन पे आ जाएगी, ठीक है। अब यहां हमको करना क्या होगा, डिवाइस को रिबूट करना होगा, ठीक है। तो हम सिंपल यहां पे डिवाइस को रिबूट कर लेते हैं, रिस्टार्ट, ठीक है। यानी कि डिवाइस को आपको रिस्टार्ट करना होगा, ठीक है। डिवाइस हमारी रिस्टार्ट हो गई है और वेट करिए डिवाइस को फिर से चालू होने तक। दोस्तों मॉडल नंबर एक बार फिर से मैं बता दूं, मॉडल नंबर है Nokia 5 TA1053। दोस्तों अगर आपके कोई भी सवाल हो, कोई भी प्रॉब्लम आपकी हो, तो आप हमारे यूट्यूब के वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और मैं बहुत जल्द बेहतर से बेहतर सोल्यूशन आप तक पहुंचाने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। अब यहाँ दोस्तों डिवाइस हमारी रिबूट होकर चालू हो चुकी है और अभी के लिए हमको करना क्या है, ये जो सेटअप है इसे कंप्लीट करना है, ठीक है। तो चलिए ये सेटअप कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ हम लेट्स गो पे क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ से स्किप, और यहाँ दोस्तों आप देखेंगे कि जो जीमेल आईडी हमने डाली थी इस डिवाइस में वो सक्सेसफुली इसमें ऐड का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से डोंट कॉपी करेंगे और अभी कुछ सेकंड वेट करिए, आपको यहाँ पे मैसेज आ जाएगा। ये देखिए अकाउंट एडेड, और ये जीमेल आईडी हमने इसमें साइन इन की थी, तो आप देख सकते हैं ये जीमेल आईडी इसमें सक्सेसफुली ऐड हो गई है, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट कर देंगे, मोर मोर एक्सेप्ट, यहाँ से skip, not now, skip anyway. और अब आपको पूरी तरह से ये सेटअप कंप्लीट कर लेना है। यहां से continue, no thanks, skip, no thanks, और उसके बाद यहां से नॉट नाउ। और ये देखिए दोस्तों हमारी डिवाइस पूरी तरह से ये सेटअप कंप्लीट करने के बाद एक्टिव हो गई, अनलॉक हो गई और आप देख सकते हैं पूरी तरह से हमारी डिवाइस चालू हो गई, ठीक है, ओके। अब यहाँ दोस्तों एक चीज आप ध्यान दें, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जब आपकी डिवाइस पूरी तरह से अनलॉक हो जाती है तो आप डिवाइस को मैनुअल रीसेट करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि इसमें आपने कुछ, अ, अ, एक्स्ट्रा जो है एप्लीकेशन आपने इसमें, अ, जो है कि, अ, इंस्टॉल किए हुए हैं, तो आप डिवाइस को मैनुअल रीसेट जरूर कर लें, ठीक है। अदरवाइज ये एप्लीकेशन आगे चल के आपको दिक्कत करेंगे, ठीक है। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि मेरी इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने Nokia 5 का frp lock यानी कि Google Account Lock बहुत आसानी से रिमूव कर पाएंगे। अगर दोस्तों मेरी वीडियो आपको हेल्पफुल लगती है, अच्छी लगती है, तो प्लीज़ दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.